तो स्वागत है आप सफीका ग्यापनिकेडमी के इस नए और लेटस्ट वीडियो में आज के इस वीडियो में हम लोग उर्दु ग्रामर का एक छड़ा सा टॉपिक पढ़ने वाले हैं वीडियो बहुत दा शौट होगा पांच-छे मिनट का लेकिन इस पांच-छे मिनट के व पढ़ा रही है उर्दु ग्रामर का ठीक है तो आज के इस वीडियो में हम लोग थोड़ा जुम्ला के बारे में पढ़ने वाले हैं क्योंकि जुम्ला से दो कोशन आप लोग एक्जाम में पूछे जाते हैं जाहें टेंथ हो यह फिर टूइल्ट हो ठीक है हर साल पूछे ज जब धेर सारे शब्दों से मिलकर वाक्य बनते हैं तो वाक्य को ही उर्दु में कहा जाता है जुम्ला यानि कि सेंटेंस तो आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा कि जुम्ला किसे कहते हैं सेंटेंस को जुम्ला कहते हैं अब यहां से आप लोग के एक्जाम में भी मैस्ban मन्स घुमला सी में डीया रहेदा सवाल यह इसे थार पूछला के आप लोगे एक्जामन कुछ्टन पूछे जाते हैं कोई बीक सेंटेंस यानिकी जुमला दे मरन को ना है और आप लोग को बताना होगा इसलिए जुम्ला के टाइब को बता दे रही हूँ ताकि कोई भी जुम्ला दे किसी भी प्रकार का आप लोग पहचान सके कि कौन सा जुम्ला को क्या कहा जाएगा ठीक है यान की कौन सा जुम्ला का कौन सा टाइब है चलिए स्टार्ट करते हैं जुम्ला की तीन खिसमे होती है यानि की sentence के sentence जुम्ला यानि की उर्दू में sentence के तीन टाइप पहला है मुस्बत जुम्ला दूसरा है मनफी जुम्ला और तिसरा है सवालिय जुम्ला मुस्मत जुम्ला उस तरह के जुम्ला उस तरह के sentence को कहते हैं जिस जुम्ले में किसी काम का करना या फिर होना जाहिर हो जैसे कि मैं अभी पढ़ा रही हूं यान कि काम हो रहा है काम करना जाहिर हो रहा है काम होना पता चल रहा है मैं भी पढ़ा रही हूं आप लोग पढ़ रहे हैं ठीक है हम लोग मतलब जिस काम जिस जुमले में काम करना जाहिर हो काम का पता चले कि यहां काम हो रहा है उस जुम्ले को क्या कहेंगे मुस्बत जुम्ला ठीक है अब कोई भी काम हो हसना हो बैठना हो उटना हो खेलना हो दोड़ना हो भागना हो पीटना हो मारना हो कुछ भी हो बस काम होना चाहिए तो जिस जुम्ले में काम होना पता चले उस जुम्ले को कहते ह है मुस्बत जुम्ला अई होप आप लोगो समझ में आ गया होगा मुस्बत जुम्ला ठीक दूसरा है मनफी जुम्ला तो अगर यहां से कोशन पूछेगा कि सलीमा पढ़ रही है दर्जाइल में से कौन सा जुम्ला है अपसाने में दिया रहेगा मुस्बत जुम्ला वी में द सा चल रहा है आगे बढ़ते हैं दूसरा जो है मनफी मनफी जूम्ला यह बना किसे कहते हैं जिस जूम्ले में किसी काम की मना ही हो उसेसे की तुम तुम मेरा पैर मत दबाओ, तुम पढ़ाई मत करो, तुम वहां मत जाओ, तुम ये मत खाओ, तुम खाना ही मत खाओ, तुम बोलो ही मत, मतलब जिस जुमले में काम करने के लिए मना ही हो, काम करने के लिए मना किया गया हो, उस तरह के जुमले को कहते हैं मनफी जुमला, ठीक सवाले में सवाल हो जिससे सवाल किया जाये उस्से कि कहा रहे हो तुम क्या खा रहे हो तुम क्या खा रहे हो चैके क्यू उसे पीट रहे जिस sentence में सवाल हो, जिस जुमले में सवाल हो, जिस जुमले से सवाल किया जाए, उस तरह के जुमले को क्या कहते है, सवाल यह जुमला, तुम कौन हो, तुम कहां जा रहे है, यह सब क्या है, सवाल यह जुमला है, तो I hope यह तीन समझ में आ गया होगा जुमला, अब देखिये कभी-कभी मानी के एतबार से जुमला की दो किसमें बता दिया जाता है बुक में आप लोग को जुमला की तिन किसमें ही मिलेंगी लेकिन कभी-कभी बुक में मानी के एतबार से यानि की मानी के लिहाद से मानी के अधार पर जुमला की दो किसमें बता देता है पहला है खबरिया जुम्ला और दूसरा है इनशाया इनशाया जुम्ला ठेक हैं खबरिया जुम्ला उसे कहते हैं जिस जुम्ले में खबर हो जैसे की खबर अभी क्या चल रहा है अभी trending news कौन सा खबर चल रहा है कि SDM SDM जियोती मौरिया जो है वो SDM बनने के बाद अपने husband आलोग को छोड़ दी है ऐसा खबर चल रहा है पता नहीं reality क्या है अब कौन जानता है अब किसी के personal life में हम लोग क्यों interfere करने जाए अब ऐसा खबर आ रहा है तो SDM जियोती मौरिया ने अपने पती आलोग को छोड़ दी जिस जुमले से खबर मतलब पता चले उस जुमले को क्या कहते हैं क्खबरया जूमला मैं जैसे की ए एक एकजामपल लेते हैं भंगत सिंग को फासी हो गई यह भी गावर छारु तरफ दे दिया गया होगा कि भंगत सिंगे मतलब जस जुम्ले में क्या हो क्वार हो जीक है यहां तक समझ में आ गया सब क्या है जुछ से जूमले सच या जूट न कहां जा सके मतलब कि वह जुमला जिसमें न जूट का पक्ष दिखाई दे ना ही सच का मतलब आप सच जूट नहीं कह सकते हैं उस तरह के जुमले को कहते हैं इंशाइया जैसे कि काश में वहां जाती तो ना तो इसमें सच दिखाई दे रहा है और नहीं जू काश में वहां जाती काश में खाती काश में परधान मंत्री होती काश में मुख्य मंत्री होती जो भी हो तो इस तरह के जुमले को क्या कहते हैं इन्षाई या जुमला जिसमें सच जूट आप नहीं कह सकते हैं या थैसे यह हो गया मुस्ब्इब जुम्ला ले lets कि सलीमऺ पढ़ रही है या फिर एहमद आहमद रहा है तो इसमें डारेक्स पता है यह सचाहीं दिख रही है की हां दौड रहा है यानि कि जुमले में क्या है सच्चाई है च्रणा भी हो सकता है लेकिन जुमूम्ला जिसमें सच जुमूम पता ना चले काश में जाती है भी कोईgea आप लोगोय को समझ में आए होगा अब देगा आप लोग को बताना है कौन सा जुमला है आई होप आप लोग 100% करेक्ट बना कराएंगे पूरे आप लोग excitement के सांथ जाएगा और जो भी question जुमला से पूछे एक भी question छोड़कर नहीं आना है 100% करेक्ट बना कराना है ठीक है चलिए आज किस वीडियो को यहीं पर इंड करते हैं छोड़ा सा टॉपिक था आई होप आप लोगो समझ में आ गया होगा कोई भी सब्सक्राइब करके notification बल जरूर दबाली देगा फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ तब तक के लिए चाहिंद और खुदाहाफिज